आप सुन रहे हैं शिवानी जी के उपन्यास सुरंगमा की AudioBook का भाग छः। पिछले भाग में आपने सुना था कि मंत्री जी की पुत्री मिनी को ट्यूशन पढ़ाते पढ़ाते सुरंगमा का मन अब लगने लगा था। अब सुनिए आगे की कहानी। तीन चार दिन बाद बाहर रहने के बाद सुरंगमा लौटी तो बैंक जाने को मन ही नहीं किया। सिर धोकर वो खिड़की के पास खड़ी बाल सुखा रही थी कि द्वार भड़ाम से खोल उसकी शिष्या तेजी से भागती उससे लिपट गई। हाय मिस, बाल खोलकर आप कितनी सुंदर लग रही हैं। हमारे ऊपर के गोल कमरे में असित हालदार की बनाई गई एक उमर खय्याम वाली तस्वीर है। आज आप आएंगी तो दिखाऊंगी। एकदम आप ही का सा चेहरा है, डैडी भी कह रहे थे। सुरंगमा का चेहरा लाल पड़ गया। छोड़ो तो मिनी, कंघी से बाल तो निकाल लूँ। उसने हंसकर अपने को शिष्या के स्नेहपूर्ण प्रगाढ़ आलिंगन से छुड़ाने की चेष्टा की, पर उसने उसे और भी मजबूती से पकड़ लिया। पहले एक प्रॉमिस कीजिए तब छोड़ूंगी। अरे बाबा, पहले छोड़ो तो सही, सांस भी नहीं ले पा रही हूँ। एक बड़ी अच्छी खबर लेकर आई हूँ मिस। उसकी काली पुतलियाँ टॉर्च के बल्ब सी चमकने लगीं। दशहरे की छुट्टियों में डैडी को एक मीटिंग में नैनीताल जाना है। मम्मी इस बार दशहरे में नहीं आ पाएंगी, उन्हें किसी डेलीगेशन के साथ हॉलैंड जाना है। इसी से डैडी हमें भी अपने साथ नैनीताल ले जाएंगे। चलेंगी ना मिस? मैं? सुरंगमा जैसे आकाश से गिरी। क्यों, आपकी भी तो छुट्टियां हैं। डैडी ने कहा है यदि आप गई तभी मुझे ले जाएंगे, नहीं तो वहाँ तो उन्हें दिन रात इधर उधर भागना होगा, मुझे किसके पास छोड़ेंगे? Please miss. कुछ उसका रुआंसा स्वर, कुछ स्नेहपूर्ण आग्रह और कुछ स्वयं की दुर्बलता फिर उसे शतमुखी विनिपात की ओर खींच ले गई थी। आज तक उसने कभी पहाड़ नहीं देखे थे। इसी से काठ गोदाम छूटते ही क्रमशः उत्तुंग होती बल खाती सड़क के घेरे उसे किसी डेंटिस्ट की ऊंची होती कुर्सी की ही भांति ऊपर उठाने लगे। कार के कांच से दिख रहा कुमाऊं की विस्तृत पर्वत श्रेणियों का वैभव उसे मुग्ध कर गया। साए साए करती हवा के झोंकों में झूमते नाचते देवदार के सुदीर्घ वृक्ष, वीर भट्टी के लाल छतों वाले साहबी बंगले और बीच बीच में दूर से दिख रही नैनीताल की अद्भुत छटा उसे पागल बना गई। शायद उसकी मुग्ध दृष्टि और चेहरे के बदलते भावों को देखकर ही दिनकर बड़े उत्साह से किसी गाइड की भांति उसे जन्मभूमि का परिचय देने लगा था। वो देख रही हैं ना उस चोटी पर विवेकानंद अस्पताल बना है और वो रहा मुक्तेश्वर, गागर और विनायक। जब हम छोटे थे तब गाना गाया करते थे, मिनी बड़ आ विनय का वट्टी लागो परदेशा।
हम पहाड़ियों का विदेश तब इसी सीमा से आरंभ हो जाता था। देश विदेश की प्रचुर यात्राओं का गर्व दिनकर के स्वर को अहम दीप्त कर गया। ठीक ही तो था, तब हम पहाड़ियों के लिए हल्द्वानी ही थी बम्बई। मैं अठारह वर्ष का था तब कहीं पहली बार मोटर में बैठा। मोटर चली तो कलेजा भय से थर-थर कांपने लगा। उस पर जितनी बार ड्राइवर हॉर्न बजाता मैं चौंक कर रुआसा हो जाता था। डैडी, मिनी ने पिता का हाथ धरकर दबा दिया। दिनकर को ड्राइवर की ही उपस्थिति में उसके अतीत का यह गौरवगान मिनी को अच्छा नहीं लग रहा था, किंतु पुत्री की सुंदरी ट्यूटर का सानिध्य दिनकर को निश्चय ही पुलकित कर मुखर बना गया था। कभी वो गुनगुनाता, कभी टोपी सीधी करता और कभी झंडा लगी कार को देख जमा हो गई भीड़ की उल्लासमयी हर्ष ध्वनि का प्रत्युत्तर देने दोनों हाथ हिला हिलाकर खिड़की से बाहर निकाल देता। उन चौड़ी चौड़ी हथेलियों को पहली बार सुरंगमा उतनी निकटता से देख रही थी। न चाहने पर भी उसकी कनखियाँ बार बार पुत्री के साथ बैठे उसके आकर्षक पिता की ओर उठ जाती। कैसी मूर्खता कर बैठी थी वो, क्यों आ गई थी यहाँ? विनीता जी लौटने पर निश्चय ही उसकी इस यात्रा से अप्रसन्न होंगी। किंतु नैनीताल पहुंचने पर सुरंगमा अपनी आमोद प्रमोद प्रिया शिष्या के साथ इधर उधर घूमती, बोटिंग करती अपनी सारी चिंता भूल गई थी। दिन भर दोनों कभी घोड़े भगाती, न जाने किन किन पहाड़ी में भटकती रहती। कभी जिद कर मिनी उसे चाट की दुकान पर खड़ा कर देती, कभी लामाओं की दुकान से एक साथ सात आठ रंग बिरंगी शॉल खरीद कर बटोर लाती। रात को कभी कभी सुरंगमा को उसका अंतःकरण फटकारने लगता। माँ को मरे साल भर भी पूरा नहीं हुआ था और वो ऐसे आमोद प्रमोद में डूब गई थी। उस पर मंत्री जी के साथ ऐसे इतनी दूर चला आना क्या ठीक हुआ था? विनीता जी के शंकालु स्वभाव का परिचय वे एक नहीं अनेक बार पा चुकी थी। जब भी वो आती वो जानबूझकर ही अपनी रंग उड़ी अवहेलित साड़ियों को पहन ट्यूशन करने जाती, पर फिर भी वो उसे जिस संदिग्ध दृष्टि से घूरती उससे लगता वो अपनी संधानी दृष्टि से उसके शरीर का एक एक वस्त्र उतार उतार कर सूंघ रही हैं। कहीं उनमें दिनकर का स्पर्श तो रसा बसा नहीं है। नैनीताल यात्रा के ठीक एक दिन पूर्व मीरा भी आकर उसे सावधान कर गई थी। ठीक है, तू पहाड़ घूमा, पहले कभी गई भी नहीं है, it will be a good change for you, पर Surangama you have to be very careful. इन मंत्रियों का क्या कोई ठिकाना रहता है? कुछ साल पहले नैनीताल में एक जर्जर मंत्री पर खूब कीचड़ उछाला गया था। वो भी अपने किसी अधीनस्थ अफसर की सुंदरी जवान बीबी को पहली बार पहाड़ दिखाने ले गए थे। उसी ब्रुक हिल में ठहरे थे जहाँ तू जा रही है। पर अधीनस्थ अफसर को लेकर उनकी पहाड़ घूमने की योजना उन्हें कुछ महंगी ही पड़ गई थी।
पर तुझे इनसे ऐसी कोई चिंता नहीं होनी चाहिए। डैडी इनकी बड़ी तारीफ़ किया करते हैं। आज तक इनके चरित्र के बारे में कभी कोई ऐसी बात सुनने में नहीं आई, और आ भी कैसे सकती है? पत्नी देखी है ना इनकी? वैसे बाल्यावस्था में ही इनका एक विवाह हो चुका है। उसी पत्नी के रहस्यमय अस्तित्व को लेकर एक बार असेंबली में हंगामा मच चुका है। उस बेहद बदसूरत और गंवार पत्नी को त्याग कर इन्होंने विनीता जी से अपने मन का व्यवहार रचाया था। पहाड़ वालों ने इनके इस व्यवहार के लिए अभी भी इन्हें क्षमा नहीं किया है। पता नहीं जीत कैसे गए। तब क्या ठीक ही कह रही थी मीरा। मार्ग भर मंत्री जी बीच बीच में अस्वाभाविक गांधीर्य में डूबे जा रहे थे। रह रहकर उनका आकर्षक चेहरा आनंदी बनने के प्रयास में करुण गांधीर्य से रंग जाता और वो एकदम चुप हो जाते। तब क्या शैशव कैशोर्य की स्मृतियाँ उनके आनंद का मार्ग अवरुद्ध कर रही थीं, या बदसूरत परित्यक्ता पत्नी के प्रति किए गए अन्याय का पश्चाताप? डैडी, आपका गांव कहाँ है? सहसा उनकी मूर्ख विवेकी पुत्री के प्रश्न ने उन्हें दिवा निद्रा से चौंका दिया। यहीं कहीं कह उन्होंने बाहें फैला दी थीं। तब सुरंगमा का अनुमान ठीक ही था, निश्चय उनका गांव यहीं कहीं था। तीसरे ही दिन फिर वो उन दोनों को बड़ी सुबह जगाकर कह गया था, तुम दोनों चटपट तैयार हो जाओ, चलो आज किसी के जगने से पहले ही हम लोग निकल पड़ेंगे। कहाँ डैडी? मैं आज तुम लोगों को एक ऐसे मंदिर की सैर कराने ले चलूँगा जहाँ कभी बचपन में मैं नित्य दर्शन करने जाया करता था। वैसे भी मैं पूरे एक दिन के लिए एकदम अंडरग्राउंड चला जाना चाहता हूँ। I am just tired. फरियादें सिफारिशें सुन सुनकर मेरे कान पक गए हैं। सोचा तुम लोगों के साथ एकांत पिकनिक का आनंद लूँगा। एक बार लखनऊ पहुँचा तो फिर उस भट्टी में झोंक दिया जाऊँगा। मैं कहाँ जा रहा हूँ ये मेरे पीए को भी कानों कान पता नहीं है। एक चिट लिखकर छोड़े जा रहा हूँ कि किसी मंदिर के दर्शन को जा रहा हूँ। इसी से ड्राइवर को भी नहीं ले जा रहा हूँ। बस चटपट तैयार हो लो तो जीप में चलते हैं। पिता की उस रहस्यमयी योजना में मिनी को बड़ा आनंद आ रहा था। पहले सुरंगमा ने घर पर ही रहने की इच्छा व्यक्त की थी, पर मिनी भड़क गई। बी ए स्मार्ट, आप नहीं गई तो मैं अकेली क्या करूँगी, और फिर मंदिर जा रहे हैं। सुरंगमा के धर्मवीर चित्त को अपनी इसी अंतिम दलील से विजित कर मिनी उसे खींच ले गई थी। अपनी गूढ़ योजना में डूबा दिनकर स्टीयरिंग थामते ही पूर्ववत गंभीर हो गया। उसकी मजबूत मोटी उंगलियों की पकड़ के बीच अनामिका की उंगली का बड़ा सा हीरा सहस्त्र जुगनुओं सा चमक रहा था। शायद जानबूझकर ही उसने टोपी उतार कर गोदी में रख ली थी और हवा में झूमते उसके घुंघराले केश पूरे ललाट पर बार बार फैलते जा रहे थे। एक हाथ से उन्हें हटाता वो कभी अचानक गुनगुनाने लगता और उसी गुनगुनाहट की धुन में गाड़ी हवा के वेग से भगा देता।
डैडी, जानते हैं हमारे स्कूल की लड़कियां क्या कहती हैं? पिछली बार जब आप हमारे एनुअल कंसर्ट में चीफ गेस्ट बनकर आए थे तो कहने लगी, your daddy looks so young, he is the most handsome minister. वाह, तब तो तेरे स्कूल में एक बार और फिर आना पड़ेगा मिनी। दिनकर ने जोर से हंसकर पुत्री की ओर गर्दन झटकी। उस आकर्षक झटके में उसकी किसी आनंदी तरुण की सी उजली हंसी देख सुरंगमा को लगा वो एक नए ही व्यक्ति को देख रही है। इधर जब से वो नैनीताल आई थी, कितनी ही बार इस रहस्यमय व्यक्ति की पल पल बदलती मुख छवि उसके कलेजे में कुछ अटका सा दे रही थी। क्यों होता था ऐसा? किसी का पति, किसी का पिता, वो अपरिचित मंत्री क्यों बार बार अपनी एक ही चावनी से उसकी समस्त चेतना को हर ले रहा था? सुरंगमा, तू मूर्ख है, मूर्ख। उसका विवेकशील अंतःकरण उसे चाबुक की मार से तिलमिला देता, पर जितनी ही बार दिनकर उसे अपनी सरस दृष्टि का अर्घ्य दे किसी अनमोल सुरंगमा की भांति पलक पावड़ों में बिठाने की चेष्टा करता, वो अपना संतुलन खो बैठती। प्रकृति की निर्जन वनस्थली में स्थित वो प्राचीन मंदिर दूर से किसी पहाड़ी जीर्ण सराय सा ही दिखता था। गाड़ी को बड़े छल बल से पेड़ों के घने झुरमुट में छिपा वे तीनों मंदिर तक पैदल ही गए थे। एक छोटा सा गोरा उजला लड़का उन्हें देखकर भी बड़ी अवज्ञा से चंदन घिसता रहा। क्यों रे लड़के, पुजारी जी नहीं है क्या? दिनकर ने पूछा और फिर अपनी प्रलंब बुझा बढ़ा एक साथ बंधी घंटियों की पूरी कतार की कतार हिला दी। जल तरंग की सी मीठी रुंझुन से पूरा मंदिर गूंज उठा। अल्मोड़ा गए हैं, मैं उनका लड़का हूँ, जो चढ़ाना है आप लोग चढ़ाएं, मैं अशीक दे दूँगा। यानी बिना कुछ चढ़ाए अशीक नहीं मिलेगी, क्यों? दिनकर हंसकर चप्पल उतारने लगा। आओ मिनी, पहले पैर धो लें। क्यों लड़के, पानी तो देगा ना, या उसमें भी पैसे लगेंगे? लड़का बिना कुछ उत्तर दिए चमकते पीतल के लोटे में ठंडा पानी ले आया। हाय मिस, एकदम फ्रिज से भी ठंडा पानी है, छूकर देखिए जरा। मिनी बार बार ठंडे लोटे को छूकर उसकी हिम शीतल सिरहन से सिहर रही थी। यहाँ हर टंकी में स्वयं विधाता का फ्रिज लगा है पगली, अभी तुझे एक ऐसे ही नौले का पानी पिलाने ले चलूँगा। बड़ी दूर दूर से बीमार वहाँ का पानी पीने आते हैं। उस स्प्रिंग वाटर में गंधक मिली और पीने में ऐसा मीठा जैसे किसी ने मिश्री घोल दी हो। वो फिर स्वयं बैठकर लोटे से पानी ले मुंह हाथ धोने लगा तो सुरंगमा ने भद्रतावश लोटा थाम लिया। आप धोएं, मैं पानी देती हूँ। ओह thank you, thank you miss Joshi. असल में शहरों में रहकर आदतें बहुत बिगड़ जाती हैं। बरसों तक ऐसे ही लोटे से पानी निकाल कर मुंह धोया है, तब क्या कोई आपकी तरह लोटा लिए खड़ा रहता था?
उतने निकट से उस प्रशस्त हस्त संपुट में पड़ रही जलधार निरंतर कांप रही थी। एक दो छींटे सुरंगमा को भी हो गईं। लाइए, अब आप दोनों भी हाथ मुंह धो लीजिए, मैं पानी देता हूँ। It is so refreshing. वो सुरंगमा के हाथ से लोटा छीन किसी कौतुक प्रिय बालक के उत्साह से पानी देने झुक गया। नहीं नहीं, आप रहने दें, हम धो लेंगे। सुरंगमा नम्र स्वर में आपत्ति करती लोटा लेने लगी और उसी प्रयास में ढेर सारा पानी छलक उसकी साड़ी को भिगो गया। मिनी पहली बार पिता को एक सर्वथा नवीन भूमिका में अवतरित होते देख जोर जोर से हंसने लगी। हाय, कोई प्रेस फोटोग्राफर होता तो मज़ा आ जाता डैडी। बिना टोपी के शायद आपका पहला चित्र होता और फिर हाथ में लोटा लिए आप एकदम देहाती लग रहे हैं। मम्मी भी देखती तो शायद आपको नहीं पहचान पाती। आनंद के उन अमूल्य क्षणों में मम्मी का नामोच्चार सहसा दिनकर को गंभीर बना गया। सुरंगमा को लोटा थमा वो फिर गंभीर मुख बना मंदिर के गर्भद्वार से सिर झुकाए भीतर चला गया। वे दोनों जब बड़ी फुर्सत से हाथ मुंह धोकर भीतर गईं, तब अंधकार में कुछ दिखा नहीं। फिर संकीर्ण देवालय के कोने में जल रहे घृत दीप के धुंधले प्रकाश में नतमस्तक, आंखें मूंदे, अडिग मुद्रा में बैठा दिनकर दिख गया। कैसी सरल मूर्ति थी भैरव की। सहमती मिनी सरकती ध्यान मग्न पिता से सटकर बैठ गई और हाथ पकड़कर उसे सुरंगमा को अपने पास खींच लिया। दिनकर पूर्ववत अचल मुद्रा में बैठा रहा। क्षण भर पूर्व चेहरे पर पड़ी शीतल जलधार ने उसकी श्यामल कांति को और भी सुचिक्कन बना दिया था। खादी के कुर्ते के बटनों से चमकती नग्न लोमश छाती को देख सुरंगमा का हृदय बार बार उसी मूर्ख धड़कन में धड़कने लगा जिसकी वो विवेक के क्षणों में कोई कैफियत नहीं ढूंढ पाती थी। सहम कर उसने स्वयं आंखें बंद कर लीं। उस उग्र देवता के तेज से ही शायद उस निराडंबर देवालय में ऐसी अद्भुत स्निग्ध शांति थी। सहसा ध्यानमग्न दिनकर को उन दोनों की उपस्थिति का भास हुआ। अच्छा तो तुम लोग आ गई? वो हंसा। उस हंसी का वात्सल्य पुत्री के साथ साथ सुरंगमा को भी सहला गया। अद्भुत वरदाई हैं चितय के ये ग्वालदेव। देख रही हो ना ये कील भर टंगी अर्जियाँ, जिन्हें इस लोक की अदालत में न्याय नहीं मिलता, वही अभागे इस अलमस्त औघड़दानी की अदालत में फरियाद करने आते हैं। फिर देखते ही देखते ये न्यायप्रिय देवता दूध का दूध पानी का पानी कर देते हैं। उन्हीं कृतज्ञ फरियादियों की अर्जियाँ लटका दी जाती हैं। एक बार मैं भी अपनी अर्जी यहाँ लटका गया था। कैसी अर्जी डैडी, आपने क्या किया था?
मुझ पर एक बार एक सशक्त विरोधी दल ने लांछन लगाया था कि मैं चुनाव का चंदा खा गया हूँ और विदेश के कई बैंकों में मेरा भारी खाता खुला है। मैं स्मगलरों के यहाँ दावतें खाता हूँ और मेरी पत्नी सिंचाई इंजीनियरों से खुलेआम घूस लेती है। फिर मिनी ने पिता की गोदी में धरे उसके दोनों हाथ स्नेहपूर्ण सहानुभूति से थाम लिए। उसके चेहरे पर फैली बड़ी बड़ी आंखों में बाल सुलभ कौतूहल झांकने लगा था। अपनी शिष्या की यही मुद्रा देख कभी कभी सुरंगमा के जी में आता उस मात्र स्नेह वंचिता सरल बालिका को वो खींचकर छाती से लगा ले। मिस, शायद पहले जन्म में मैं आपकी ही बेटी थी। दो दिन पूर्व उसकी बगल में लेटी मिनी ने सहसा अपने पलंग से कूद उसके गले में बाहें डाल दी थीं। अंधेरे कमरे में सुरंगमा के दोनों गालों को उस निर्दोष उक्ति ने क्यों दहका दिया, ये सुरंगमा आज भी नहीं समझ पाई थी। फिर मैं अपनी अर्जी एक दिन ऐसे ही चुपचाप आकर लटका गया। मैं निर्दोष हूँ ग्वालदेव, एकदम निर्दोष। आप ही न्याय करें और इस मिथ्या कलंक से मुझे मुक्ति दें। मैं मानता हूँ कि विदेश में बैंकों में मेरा भारी खाता है, किंतु वो रुपया मेरी निजी संपत्ति है, ससुर कुल से अर्जित संपत्ति। तुम्हारे नाना के वैभव को कौन नहीं जानता। मैं स्वीकार करता हूँ कि मैंने स्मगलरों से रुपया वसूला है, किंतु किस लिए? क्या अपने लिए? नहीं, अपनी पार्टी के लिए। एक पैसा भी मैंने यदि अपने पर खर्च किया हो तो मेरे अंग अंग में गलित कुष्ठ फूटे ग्वालदेव, और यदि मैं निर्दोष हूँ तो आप मुझे पाप मुक्त करें। मैं जानता हूँ मैं डाकू हूँ, किंतु ऐसा डाकू हूँ कि मिनी जो अमीरों का लहू चूस गरीबों को जीवन देता है। मुझे गर्व है कि मैंने अपनी इस टोपी पर आज तक कीचड़ का एक छींटा भी नहीं लगने दिया है। हाय डैडी, आपने तो आज तक हमें कभी नहीं बताया। मिनी अब पिता से एकदम सटकर बैठ गई थी। मैं अपनी अर्जी इस दरबार में लटकाकर लखनऊ पहुंचा भी नहीं था कि पता लगा मेरे जिस मिथ्यापवादी शत्रु ने मुझ पर अकारण ही लांछन लगाया था, उसकी चलती ट्रेन से उतरने की चेष्टा में ही ग्वालदेव ने उसे उचित दंड दे दिया था। मैं कई रातों तक सो नहीं पाया। संसद का वो सबसे छोटा सदस्य, जवान पत्नी का पति और एक दुधमुहे बालक का पिता था। ऐसे कठोर दंड की तो मैंने याचना नहीं की थी, किंतु इस देवता के दरबार का यही कायदा है। इसे पहाड़ी में घात कहते हैं मिनी। यहाँ की घात कभी व्यर्थ नहीं जाती। ये शायद मैं भूल गया था। ओह माय गॉड, मैं अपने पास होने की अर्जी भी यहाँ टांग सकती हूँ डैडी प्लीज़। मिनी सचमुच बटुआ खोलकर कागज़ कलम निकालने लगी। दिनकर जोर से हंसा। तभी पुजारी के लड़के ने नन्ही घंटियों की माला एक बार फिर हिला दी। उन टुनकती घंटियों से घुले मिले उस देवालय के गूढ़ मंडप में गूंज रहे अट्टहास की ध्वनि सुरंगमा को एक बार फिर विभ्रांत कर गई।
दिनकर की मुग्ध दृष्टि में करुण याचना की भाषा उसने स्पष्ट पढ़ ली थी। तब क्या कुछ क्षण पूर्व गंभीर ध्यान मग्न वो आकर्षक मंत्री अपने प्रिय औघड़दानी देवता से उसे ही मांग रहा था? ऐसी छोटी मोटी चीज़ें यहाँ नहीं मांगी जाती पगली। इस बार उसने जिस अर्थपूर्ण दृष्टि से सुरंगमा को देखा, उसके बाद उसके समझने के लिए कुछ बाकी नहीं रहा। पुरुष की इस प्रशंसापूर्ण दृष्टि की भाषा मूर्ख अनपढ़ नारी भी ठीक ही पढ़ लेती है। ये विधाता की सुप्रीम कोर्ट है, यहाँ केवल मर्सी पिटीशन ही दाखिल की जाती है, समझी? न्याय, केवल न्याय, न्याय। सुरंगमा चौंक कर सतर हो गई। क्या विधाता ने उसके जन्म के साथ ही उसके साथ कठिन अन्याय नहीं किया था? किंतु उस अन्याय के विरुद्ध वो किससे नालिश कर सकती थी, किसको बंधवा सकती थी? पिता को, नाना को या स्वयं जन्मदायिनी को? अन्यायी था स्वयं उसका भाग्य, और आज तक संसार का कौन फरियादी उस शक्तिशाली अन्यायी के विरुद्ध अपनी फरियाद लिखा पाया है? ओम ओम करता वो नन्हा पुजारी फिर दस रुपए के गहरे चढ़ावे को देख दुगने उत्साह से ओम ओम जपता कुछ अस्पष्ट मंत्रोच्चार के साथ उन्हें अशीक थमा गया। एक पीतल की नन्ही थाली में घुले रोली चंदन अक्षत से उसने तीनों के ललाट पर लंबे तिलक खींच दिए और हंसकर पूछा, चाय पियेंगे हुजूर? अरे वाह, तू चाय पिला सकता है भाऊ, अर्थात लड़के। हंसकर दिनकर ने बड़े लाड़ से उसकी पीठ पर हाथ मारा। तब ले आ तो उस्ताद तीन गिलास चाय, और सुन, कुछ खाने को भी ला सकेगा क्या? बड़ी भूख लगी है। क्यों नहीं, क्यों नहीं, आलू के गुटके, रायता, बिस्कुट, चना, गुड़, मिश्री। आप वहीं चलें हुजूर, एकदम सड़क से लगी दुकान है, न चढ़ाई न उतार, गरम गरम चाय मिलेगी, यहाँ लाने तक ठंडी हो जाएगी। तब ठीक है उस्ताद, चल आज तू भी हमारा गेस्ट बनेगा। सड़क से लगी उस काठ की दुकान पर लगी एकमात्र बेंच को अपने फटे कुर्ते से झाड़ झूड़ पुजारी का लड़का अपने प्रभावशाली अतिथियों की अगवानी की भूमिका पहाड़ी में बांध रहा था। बहुत बड़े लोग हैं, दस रुपये तो चढ़ावा ही चढ़ाया है, उस पर बटुआ खोला तो भट्ट जीव कैत्र भी, अर्थात गायत्री की सौ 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 रुपयों की पूरी गड्डी थी साली, खूब बढ़िया चाय बनाना गुरु। दिनकर को हंसी आ गई। इसी दुकान में न जाने कितनी बार वो माँ के पूजा के पूजा दान से चवन्नी चुरा चटपटे जम्बू छुके आलू खा गया है। तब भट्ट जी की ये छतरी, सफ़ेद झाड़ झंकार मूछें, भोटिया अपसू कुत्ते की पुष्ट पूंछ सी ही काली और मोटी थी। अब डोरी से बंधी उसी जीर्ण चश्मे की कमानी गर्व्यांग के रस्से के बने पुल सी कांप रही थी। जब यही चश्मा नया नया बनकर हल्द्वानी में आया तब दिनकर के प्रत्येक सहपाठी ने उसे आंखों पर लगा उसके कांच में धूमिल बन गई पर्वत श्रेणियाँ देखी थीं और फिर भट्ट जी ने घुड़क कर चश्मा फिर अपनी आंखों पर लगा लिया था। मुर्दे कहीं के, किसी का चश्मा कहीं ऐसे लगाया जाता है, अंधे बन जाओगे छोकरा।
धुएं से काली केतली तब भी इसी चूल्हे पर चढ़ी ऐसी ही साएं साएं करती उन्हें चाय की गर्म घूंट के लिए ऐसे ही अधैर्य से बावला कर देती थी। पीले पीले आलुओं से भरी कढ़ाई में घप से कलछुल मार कभी कभी भट्ट जी ग्राहकों को अपने घर तक भगा देते। अरे जा तो रे दिनुआ, क्यारी से जरा हरा धनिया तो उखाड़ ला। जब तक गुटकों में धनिया नहीं तो क्या गुटके। फिर तिमिल के चौड़े पत्ते में दो पैसे के ढेर से आलू थमा वो नित्य एक से ही शब्दों में अपनी पाक कला का सरस परिचय देने लगते। लला, ऐसे आलू अल्मोड़े का चिरंजी भी नहीं बना सकता। बड़ी तारीफ सुनी थी उसकी, एक दिन जाकर खाया, राम राम मलेच्छ ससुरा, लहसुन प्याज पीस कर डालता है। अब भला तुम ही बताओ, अच्छे क्यों नहीं लगेंगे भला? अरे प्याज लहसुन में तो गोबर भी स्वादिष्ट लगता है। क्यों गुरु, क्या खाया है तुमने? एक दिन अल्हड़ दुस्साहसी दिनकर ने हंसकर पूछ दिया और इन्हीं उग्र तेजी भट्ट जी ने उसे एक झापड़ कस इसी बेंच पर औंधा कर दिया। ग्राम की रामलीला में परशुराम बनते थे भट्ट जी। पन्नी लगा असली फरसा घुमाते, धनुष यज्ञ में आते और एक एक चौपाई के साथ हृदय पर सौ सौ बिजलियां गिरा देते। अतिरिस बोले वचन कठोरा, कहूँ जड़ जनक धनुष कह तोरा। उनकी असली मूछें सौ फीसदी क्रोध से थर थर कांपने लगती तो सहमी सरल ग्राम्याएं घूंघट खींच लेती। लक्ष्मण बनता था दिनकर। क्रोधी भट्ट जी को चिढ़ाने में वो कभी कभी रामायण की चौपाइयों का भी अतिक्रमण करता जाता। यहाँ कुमड़ बतिया को नाही, जे तर्जनी देख मर जाही। गाकर उसने एक दिन अपनी तर्जनी सचमुच ही उनकी आंखों में कोच दूसरे हाथ में उनकी धोती का कोचा सरका दिया था। टूटी दीवार सा ही ढीली धोती भरभरा कर स्टेज पर गिर पड़ी। अद्भुत सज्जा। क्रुद्ध उन्मत्त दृष्टि और लाल तमतमाया चेहरा होने पर भी परशुराम की स्थिति सहसा हास्यास्पद हो उठी थी। फुर्ती से पैंतरा बदल वो छिटक न जाता तो शायद वो सनकी परशुराम अपने असली फारसे का कौशल दिखाई बैठता। दर्शक उसके इस नवीन मौलिक अभिनय पुट से पुलकित हो हंस हंस कर धरा पर लौट रहे थे और वो घर भाग गया। काकी ने उसे बेहद लताड़ा था। छोकरे, तेरी क्या मौत आई थी? भट्ट जी को कौन नहीं जानता। इस गुस्से बाद छछूंदर ने अपनी पत्नी को पहाड़ से धक्का देकर नीचे गिरा दिया था और फिर कह दिया था कि भैंस चराने गई थी, गिरकर मर गई। और उस गऊ सी सीधी भटियाणी का अपराध केवल इतना ही था कि उसने अपने इस परशुराम से बिना पूछे बीमार माँ को देखने मायके चली गई थी। उसी परशुराम के विगत तेजों में पौरुष का प्रतीक पन्नी लगा वो फरसा दुकान की दीवार पर अब भी टंगा था। उसकी नुची उगड़ी पन्नी धुएं से एकदम काली पड़ गई थी। भट्ट जी दोनों कांपते हाथों से केतली पर ढकना लगाकर दिनकर की ओर अभिमुख हो पूछने लगे, कहाँ से आना हुआ हुजूर लोगों का?
लखनऊ से। मिनी ने ही उत्तर दिया तो दिनकर ने चट से उसकी हथेली दाब आंखों ही आंखों में उसे सावधान कर दिया, कहीं मूर्ख लड़की पिता के महिमा में पद का परिचय भी न दे बैठे। वाह वाह, तब तो हमारे गांव के दिनुआ को भी जरूर जानते होंगे हुजूर, वही मिनिस्टर है। भृगुसुत की मोतियाबिंद से धुंधली आंखों में किशोर लक्ष्मण की स्मृति का वात्सल्य छलका, फिर उसी वेग से मिट गया। एकदम दो कौड़ी का निकला हुजूर, आज मिनिस्टर की ऊंची कुर्सी पर बैठा अपने बैठाने वालों को भूल कर रह गया है। क्या किया इस गांव के लिए? कभी आता भी है तो चोरों की तरह मुंह छिपाकर नैनीताल भवाली से लौट जाता है। जिस स्कूल में अ आ सीखे उसे आज तक हाई स्कूल नहीं बना पाया। सब गांव बिजली से जगमगा रहे हैं, यहाँ साले ये बिजली के खंभे ही गाड़ कर रख दिए हैं। जिस चाचा ने पाला पोसा बरपंट ब्याह किया उस अभागे पर मक्खियाँ बिनक रही हैं। कभी एक पाँच रुपये का मनी ऑर्डर भी तो नहीं भेजा। वैसे दोष उसका नहीं है हुजूर, इस बदजात पहाड़ की मिट्टी में ही यह अवगुण है। सैकड़ों पहाड़ी आज एक से एक ऊंचे ओहदों पर हैं, पर जहां किसी पहाड़ी को बाँह पकड़कर उठाने का मौका आएगा वहीं मुंह छिपाकर भागेंगे। अब कायस्थ बनिया किसी भी देसी को लीजिए, पूरी बिरादरी को गले से लगाने को तैयार, पर हम साले पहाड़ी अपने ईमान को ही गले से लगाए दम तोड़ते हैं। हाँ हुजूर, कितने पत्ते बनाऊं? अभागे भट्ट जी कहीं उनके अतीत के दुर्बल पक्ष को और उजागर न कर दें, यही सोच उस कुशल राजनीतिज्ञ ने बड़े कौशल से प्रसंग बदल दिया। वाह वाह, क्या बढ़िया खुशबू आ रही है गुरु, क्या क्या मसाले पड़े हैं इनमें। और फिर भट्ट जी वर्षों पूर्व की वही आलू वंदना से उनका मनोरंजन करने लगे। तो कक्का भी जिंदा थे। वैसे काकी का हृदयहीन व्यवहार वो अभी भूला नहीं था। एक बार जब गांव में नरभक्षी बाघ का भयानक आतंक था, आधी रात को काकी ने उसे मार मार कर कक्का के उदरशूल की दवा लेने अल्मोड़ा भगा दिया था। उस बीहड़ अंधेरे मार्ग में ठीक सैनिटोरियम के पास एक भयावह भुतहा खंडहर पड़ता था। उस भुतहे खंडहर की न जाने कितनी कहानियाँ वो सुन चुका था। कभी बम्बई का एक यक्ष्मा रोगी जवान सेठ वहाँ रहता था। पच्चीस वर्ष का वो सेठ उसी अरण्य स्थित बंगले में मरने से पूर्व चीख चीख कर रोया था, मैं मरना नहीं चाहता, मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगा। गांव वाले कहते थे अभी भी वो आधी रात के सन्नाटे को चीरता घूम घूम कर चीखता है, मैं नहीं जाऊंगा। फाल सीमा गांव के दूध वालों की बाल्टी छीन छीन कर वो सेरों दूध पी जाता था और उसी के गांव की प्रधान बहू से उसने एक बार हाथ खींचकर कहा था, चल बाई मेरे साथ, तुझे सेठानी बनाकर बम्बई ले जाऊंगा। कहीं उसका भी हाथ खींच लिया तब?
अरे जा जा, काकी ने कहा था, तुझे काले कलूटे को भला कौन भूत प्रेत हाथ पकड़कर खींचेंगे? वो सुंदर देखकर ही किसी का हाथ पकड़ते हैं। पर काकी के आश्वासन के बावजूद वो अंत तक उस बीहड़ यात्रा के लिए साहस नहीं संजो पाया था। हाथ में खाली शीशी लेकर घर से निकल तो आया, पर जहां काकी भीतर गईं वो अपने घर के पिछवाड़े की कोठरी में जाकर सो गया। जब आंखें खोलीं तब देवदार के झुरमुट में सिडौल पक्षी चहक रहे थे। हड़बड़ा कर वो उठा और स्वयं ही वैद्यबन नाले के पानी में कुछ महीन कीचड़ मिला। उसने शीशी हिलाकर उसे औषधि का भ्रामक रूप दे दिया। उस दिन के निर्लज्जा काकी के शब्द आज भी कभी कभी कलेजे में धंसे तीखे तीर की भांति उसे पीड़ा से तिलमिला देते थे। बड़ी देर कर दी छोकरे, मैं तो समझी थी बाघ तुझे घंघोड़ ले गया। उसकी वराहदंती काकी फिर खिलखिलाकर हंसती शीशी हिलाने लगी थी। मोतीराम वैद्य जी क्या यहाँ रहते हैं? वो तो भागता आया हूँ, अभी भी सांस फूल रही है। दिनकर जन्मजात कुशल अभिनेता तो था ही, झूठ बोलने में उसकी जिह्वा बचपन से ही जरा भी नहीं चकती थी। पोल तो तीसरे दिन खुली जब कक्का की उदरशूल तीव्र होने पर उन्हें डांडी पर कक्का को देखने घर बुलाया गया। वैद्य जी, परसों आपने जो दिनुआ के हाथ दवा भेजी उसे थोड़ी देर आराम हुआ, पर कल शाम से ही दर्द और बढ़ गया। काकी ने कहा तो वैद्य जी चौंके, परसों मैंने कौन सी दवा भेजी थी? बस फिर रहस्य खुलने पर काकी ने दिनकर की चमड़ी ही उधेड़ दी थी। काकी के साथ साथ भतीजे के विश्वासघात ने कक्का को भी बौरा दिया था। अपनी शूल भूल भाल वो तेल पिली झांटी घुमाते तलवार नचाने वाले छोला नर्तकों की भांति दमादम उसे नगाड़े सा पीटने लगे थे। दिनकर का सारा शरीर लहूलुहान हो गया था और मोती राम जी उस दिन बीच बचाव न करते तो क्रोधी कक्का उसे खत्म करके ही दम लेते। अभी भी किसी किसी दिन रीढ़ की हड्डी की असह्य यंत्रणा उसे दोहरा कर देती थी। लखनऊ के डॉक्टरों का कहना था, स्लिप डिस्क है, लगता है कभी आपको चोट लगी थी। क्यों? व्याधि के मूल सूत्र को उन्होंने ठीक ही पकड़ा था। उस चोट ने उसके पीठ की डिस्क को ही स्थानच्युत नहीं किया, उसके हृदय को भी इधर उधर खिसका दिया था। आज पिता के छोटे भाई पितृतुल्य कक्का के लिए उसके हृदय में न स्नेह रह गया था न श्रद्धा। अपने व्रत पद की उसे आज भी एक एक घटना याद थी। गृह जाग के दिन नारी कंठ का कोलाहल, वेदी, समिधा, भिक्षा की थाली, हाथ में लंबी लाठी, मुंडा सिर और मुंह में कपड़े ठूंस कर सोने की बालियों से छेदे जा रहे कानों की पीड़ा, कुछ भी नहीं भूला था वो। बारी बारी से वो सबके सामने भिक्षा मांगने खड़ा हुआ था। औरतें ऊंचे स्वर में गा रही थीं, घरी पंडला बटू। बटुक को विद्यापीठ के लिए काशी न भेजने की स्नेहपूर्ण कामना सहित उसके मित्र गदाधर की माँ ने आंखें पोंछकर कहा था, शिवो शिव शिव छोर मूल्या रांडो, अर्थात शिव शिव बिना माँ बाप का लड़का है भागा।
बोज्जू कैसा अनाथ है हमसे पूछो। नए छिदे कानों की बालियों से भी अधिक पीड़ादायक उस दिन काकी की कर्कश स्वर उसके मर्म स्थल को बींध गया था। पेट में बत्तीसी है छोकरे की, स्कूल की कॉपी किताबें भी बेचकर अल्मोड़ा के चिरंजी होटल में आलू खा आया है। अब उस दिन नया चाय का बंडल मंगाया, ढूंढा तो कहीं नहीं, पता लगा कि भट्ट जी की दुकान में बेच आया था। वो तो भला हो भट्ट जी का जो चाय के बंडल के साथ साथ छोकरे का कान पकड़ सीधे घर पहुंच गए। मार खाकर और बेशरम हो गया है। वैसे बात काकी ने ठीक ही कही थी। काकी को चिढ़ा चिढ़ा कर मार खाने में भी उसे अब आनंद आने लगा था। संतान वंचिता काकी का व्यवहार फिर दिन प्रतिदिन कठोर होता गया था। जिस वर्ष उसने प्रथम श्रेणी में हाई स्कूल पास कर वजीफा प्राप्त किया, उसी वर्ष काकी का स्वभाव वर्षों से ठूठे खड़े किसी सूखे वृक्ष की सहसा लहलहा उठी हरितिमा से उसे चौंका गया। काकी अब उसे पान के पत्ते सा फेरने लगी थी। नित्य भिगोए बादामों के साथ काली गाय का मोटी मलाई डला दूध, मक्खन चुपड़ी रोटी लेकर वो उसे बड़े दुलार से खिलाती। कक्का से कह काकी ने उसे नया पट्टू का कोट और वैसी गर्म टोपी सिलवा दी थी और कलकत्ता अपने बहनोई को लिख उसके लिए एक हाथ की घड़ी भी मंगवा दी। इंटर में पहुंचते उसे उस आकस्मिक स्नेह वन्या का रहस्य ज्ञात हो गया था। देख रे दिनुआ, मैंने तेरे विवाह की मगजे मतलब सगाई पक्की कर दी है। इसी बैसाख में हम तेरे पैर बांध देंगे। मेरी बहन की लड़की परुली को तो तू जानता है, तेरे स्कूल में दर्जा तीन तक पढ़ी है। फिर छोकरी की कुछ ऐसी लंबी बाढ़ थी कि भिज्जू अर्थात जीजा ने नाम कटवा दिया। मेरी ही बहन की लड़की मेरी बहू बने, इससे अच्छा रिश्ता और क्या हो सकता है। दिनकर के तन बदन में आग लग गई थी। सत्रह ही वर्ष में उसकी मगजय बिना उससे पूछे वो पक्की करने वाली होती कौन है? और फिर टाउन स्कूल के उस भिरडुबा अर्थात दरिद्र हरदत्त मास्टर की पुत्री परू, छी छी, एकदम सांवली कंकाल, जब देखो नाक सुड़कती गिट्टे खेलती रहती थी। देखो काकी, मेरा ब्याह किया तो अच्छा नहीं होगा, कह दिया है मैंने। पर कक्का जब अपनी ऐतिहासिक घुंघरू लगी झांटी ठोकते गरजे, तब दिनकर की बोलती बंद हो गई। क्या क्या कह रहा था काकी से कि ब्याह नहीं करेगा? तब क्या मिशन कंपाउंड की छोकरियों को बिल्ली सा धोपता रहेगा? सब सुन लिया है मैंने। टाउन स्कूल में पढ़ने जाता है या यही सब करने? साला मिशन स्कूल की छोकरियों के बोर्डिंग के बाहर झाड़ियों में छिपा उन्हें देखता है। इसी से तो ब्याह की जल्दी है मुझे। भूख लगी है तो घर का खाना खाएगा। छोकरे हमारे खानदान में क्रिस्तानों की अंडा मुर्गी नहीं खाई जाती, समझा? और फिर बैसाख के महीने इंटर का आखिरी पर्चा देकर वो जीवन परीक्षा का पहला पर्चा भी दे आया था।
दुर्भाग्य से विवाह के कुछ दिन ही पहले परू सन्निपात ज्वर से उठी थी। नए नए दुर्वादल से उगे केशों ने उसके दुबले चेहरे को और भी अनाकर्षक बना दिया था। नाक की हड्डी नजर आती थी और हरिद्राभ बड़ी बड़ी आंखें बीमार मरणासन्न गाय की आंखों सी ही हर समय डबडबाई रहती। बहुत पहले एक बार हल्द्वानी अल्मोड़ा बस स्टैंड पर ठीक ऐसे ही चेहरे की कटे केश वाली एक पगली ईसाइन भिखारिणी बस यात्रियों के सामने खड़ी होकर गिड़गिड़ाया करती थी, डबल दी दैला पे, डबल दी दैला पे, पैसा दे दोगे क्या? और फिर हाथ की जली बीड़ी से वो अपने छोटे छोटे केशों को डामती चींक उठती। उसके सारे सिर में दग्ध नन्हे टापू उभर आए थे। परू का चेहरा भी उसी के चेहरे सा निष्प्रभ था। काकी ने उससे ये किस जन्म का प्रतिशोध लिया था? उसकी आंखें छलछला आई थीं। इंटर की पाठ्य पुस्तक गद्य मुक्ताहार में गुलेरी की कहानी उसने कहा था। न जाने कितनी बार पढ़ उसने कैशोर्य के सबसे मीठे सपने देखे थे। आज परू को वधू रूप में पाकर वे सब एकाएक मिट गए। तेरी कुड़माई हो गई? धत, देखते नहीं ये कढ़ा हुआ शालू। आज लहना सिंह की ही भांति वो बिना गोलियों के घाव के ही निष्प्राण पड़ा था। ठीक है, वो भी काकी से प्रतिशोध लेगा, ऐसा प्रतिशोध जिसे वो जीवन भर झेलती रहेगी। जब सारा घर गहरी नींद में डूबा था, वो सनकी सिद्धार्थ छलांग लगाकर खिड़की से कूदकर भागा और फिर आज तक उसने कभी मुड़कर नहीं देखा। एक तरह से भट्ट जी ने ठीक ही कहा था, जिस गांव से स्वयं ही रिश्ता तोड़ लिया था उस गांव की सरहद से वो सचमुच ही मुंह छिपाता फिरता था। आज हृदय की न जाने कौन सी अशांति, कैसा उद्वेग उसे अपने विस्मृत इष्ट ग्वालदेव की अदालत में खींच लाया था। भट्ट जी या और कोई अब उसे पहचान नहीं सकता था। एक तो जादुई खद्दर की टोपी उसके पूरे चेहरे को ही बदल डालती थी। आज वो बिना टोपी का था। फिर मखमली जीन का पहाड़ी दर्जी का सिला कोट और गबरून की ऐसी ढीली पाइचे वाली पैंट जिसमें हाथी भी बड़ी आसानी से अपना पैर डाल ले। पहनने वाले उस लजीले दुबले पतले किशोर का इस भरी भरी देह और चिकने चुपड़े चेहरे वाले महिमा में मंत्री से कोई भी साम्य नहीं था। वो अपनी उस चतुरा काकी के सम्मुख भी इसी क्षण जाकर खड़ा हो जाता जो अपनी माता हारी की से संधानी दृष्टि से गर्भस्थ शिशु की स्थिति भांप कर बता देती थी, लड़की है या लड़का, तो शायद वो भी उसे परिचय दिए बिना नहीं पहचान पाती। बचपन में वो जितना भी उद्दंड था, कैशोर्य ने उसे उतना ही सौम्य बना दिया था। इंटर में पहुंचते ही वो असहयोग आंदोलन में कूद जेल यात्रा का सेहरा भी बांध आया था। उसका वो बेमेल विवाह ना होता तो शायद वो प्राणों से प्रिय अपने ग्राम के मोह की बेड़ियाँ नहीं तोड़ता।
काकी के प्रतिशोध के साथ साथ उसने अपने निर्दोष ग्राम से भी प्रतिशोध ले लिया। जिस परु ने उसे ग्राम छोड़ने को बाध्य किया था, उसके प्रति कभी कभी उसका चित्त अकारण द्रवित हो उठता था। ब्राह्मणों के घर की बहू थी, इसी से अन्य किसी पुरुष से अंचल ग्रंथि का प्रश्न ही नहीं उठ सकता था। उसके मास्टर पिता उसे अपने साथ अल्मोड़ा उठा ले गए थे। वहीं उसे पढ़ा लिखा उन्होंने किसी मिडिल स्कूल में अध्यापिका रख दिया था। दिनकर के अपराधी चित्त के पश्चाताप ने उसके विश्वासी गुप्तचर विभाग को सतर्क कर उसकी परित्यक्ता पत्नी का पता ही नहीं लगाया, उसे असमय ही पदोन्नति दिला हेडमिस्ट्रेस भी बनवा दिया था। उसके इसी औदार्य ने फिर स्वयं उसके राजनीतिक जीवन के प्रशस्त स्वच्छ पथ में कांटे बिखेर कर धर दिए थे। वो किसी कॉलेज का शिलान्यास करने रानी खेत गया था, वहीं से न जाने कौन सा दुष्ट ग्रह उसे अल्मोड़ा खींच ले गया। जब वो नंदा देवी के मैदान में अपने प्रशंसकों की विराट भीड़ को अपनी ओजस्वी वक्तृता के सिद्ध मंत्र बल से लगभग अपनी मुट्ठी में बंद कर चुका था, तभी उसके पास आकर उसका विश्वासी पीए कान में फुसफुसा गया था, सर एक महिला आपसे मिलने आई है, कहती हैं वो आपकी। फिर वो कुछ कह नहीं पाया, किंतु समझने वाले के कुटिल मस्तिष्क ने उसके अधकहे वाक्य को समझ लिया। गंभीर चेहरे पर विकृत की एक भी रेखा नहीं उभरी। उनसे कह दो सर्किट हाउस में मिलें, मैं यहाँ नहीं मिल सकता। और फिर एक प्रकार से छलांग लगाकर ही कार में बैठ उसे खिड़कियों के शीशे लगा लिए थे। ओह, निश्चय ही ये परू होगी। दोष तो उसी का था, उसी ने तो ढूंढ ढांड कर पदोन्नति दिलवा दी, फिर उसी की तर्जनी के आदेश से उसे प्रदेश की उत्तम शिक्षिका का स्टेट अवार्ड प्राप्त हुआ था। जब आ बैल मुझे मार कह वो स्वयं उसके सींगों से भिड़ने खड़ा हो गया था, तब अब फल भी भुगतना पड़ेगा। इतना वो समझ गया था कि स्वभाव से ही भीड़ उस गंवार शिक्षिका को यहाँ तक पहुँचाने में निश्चय ही विरोधी पक्ष के उसके किसी शत्रु का हाथ होगा। जब वो सर्किट हाउस में उससे मिलने आई, तब दिनकर ने जानबूझकर ही अपने दर्शनार्थियों की भीड़ में बड़ी देर तक घूम घूम कर बातें बनाने में घंटों बिता दिए। बेचारी परू बड़ी देर तक पहाड़ी ऊन का खुरदुरा शॉल ओढ़े बरामदे की बेंच पर बैठी ठिठुरती रही। उसका व्यक्तित्व अब भी उतना ही सिमटा सिकुड़ा रह गया था। लगता था भली चंगी होने पर भी देखने वाले उसे जीवन भर सन्निपात ज्वर की उठी रोगिणी ही समझते रहेंगे। उस पर पहले की सामान्य हकलाहट उसके जीवन की कुंठा के साथ साथ बढ़ती चली गई थी। किसी भी प्रश्न का उत्तर देने मुंह खोलती तो एक ही शब्द का उच्चारण उसकी जिह्वा को किसी पुराने घिसे रिकॉर्ड पर अटकी ग्रामोफोन की सुई की भांति रोक लेता और वो पसीना पसीना हो जाती।
उसके इस शारीरिक दौर्बल्य के विषय में दिनकर का गुप्तचर विभाग उसे सतर्क कर गया था। डांट कर कोई बात पूछने पर वो बेहद हकलाने लगती है और कभी कभी तो रो पड़ती है। इसी से जब उस अभागिनी के एक दिन का परिचित जीवन सहचर आवेगहीन उच्च स्वर में पूछता, उसकी ओर झुका, कहिए अब आप और कैसी मदद चाहती हैं मुझसे? तो वो प प प प करती थरथर कांपने लगी। उसने फिर हार कर दोनों हाथ जोड़ दिए। उसकी करुण आंखें अपने वर्षों के अनकहे उपालंभों से छलछला उठी। स्थिति हाथ से निकलती इससे पूर्व ही दिनकर ने अपने सिखे पढ़े पिए को बुलाकर कहा, देखो दीक्षित जी, इन्हें जो भी कठिनाई हो, जहाँ तबादला चाहें सब करवा दो। और फिर वो होठों ही होठों में फुसफुसाने लगा। उस अद्भुत कोट की लिप रीडिंग केवल वही चतुर पिए कर सकता था। ये भी स्पष्ट कर दो कि जहाँ तक आर्थिक या विभागीय सहायता का प्रश्न है, मैं इनकी पूरी मदद करने को तैयार हूँ, पर अगर इन्होंने अपने हक को लेकर मेरा पहुँचा पकड़ने की कोशिश की तो फिर तुम्हें पता है दीक्षित, तुम्हें क्या करना होगा। Yes sir. किसी फौजी अफसर की भांति एड़ियां खटखटाता दीक्षित सतर्क खड़ा हो गया। यहीं पर चूक गया था दिनकर दंड संहिता को। उसने कुछ और स्पष्ट कर दिया होता तो शायद इतनी बड़ी दुर्घटना नहीं घटती। बेचारी परू के लिए उसने उतने कठोर दंड की व्यवस्था करने का आदेश नहीं दिया था, किंतु दीक्षित दुखाते दाढ़ को सीमेंट चांदी से भरने में विश्वास नहीं करता था। उसे एक ही झटके में उखाड़ रोगी को चिर दिन के लिए ही दाढ़ के दर्द से मुक्ति दिलाने में उसका विश्वास अधिक था। कैसी कैसी पढ़ी लिखी उर्वशियों के ब्लैकमेल कंटकों को एक ही झटके से उखाड़ उसने अपने अनेक गरिमा में प्रभुओं का पथ प्रशस्त किया था। फिर ये दो कौड़ी की मास्टरनी भला किस खेत की मूली थी? उसे समझाने से भी जब वो नहीं समझी तो पहले उसके एक ही धक्के में गर्ब्यांग घाटी के ऐसे बीहड़ इलाके में डाल दिया जहाँ खाने को मिलता था केवल सुखाया भेड़ का गोश्त और फाफर की कड़वी रोटी। पर जब वो फिर कठपुतली दल के उस निर्जीव पुतले की भांति बार बार मरकर भी फिर उठकर टीन पीटने लगी, थोड़ी थोड़ी और बजेगी, तब उसने अपना ब्रह्मास्त्र छोड़ा था। तीसरे ही दिन स्कूल में उस पर्वतीय हेडमास्टरनी के आकस्मिक मृत्यु की छुट्टी घोषित हुई थी, जो जंगली गुच्छी की सब्जी खा जाने से असमय ही अवकाश ग्रहण कर गई थी। दिनकर अब निश्चिंत होकर मूछों में ताव दे अपना राजपाट संभाल सकता था, किंतु ऐसा वो कर नहीं पाया। कभी कभी किसी गरिष्ठ राजसी सहभोज के पश्चात वो तकिए पर सर रखते ही गहरी नींद में डूब जाता, किंतु आधी रात को उसके कांटों भरे ताज की चुभन किसी दुस्वप्न के बीच उसे झकझोर कर जगा देती। उस दुस्वप्न की मुख्य भूमिका में परू ही सदैव अवतरित होती थी। हाथ में बीड़ी लिए उस पगली भिखारिणी की भांति वो अपने छोटे छोटे केश दग्ध करती, मुस्कुराकर उसकी टोपी को भी जली बीड़ी से दाग नन्हे नन्हे सुराखों से भर देती। क्यों, अब तो तुम सुख से हो ना?
पर तुमने ठीक नहीं किया। जानते हो मेरी चाय में घोले गए उस विष ने मेरे कलेजे में कैसी आँख फूकी थी? ठीक वैसे ही एक दिन तेरा कलेजा भी फूकेगा हत्यारे। वैसी ही ज्वाला से तू इधर उधर जलता भागेगा और जीवन भर तेरे हृदय की लपटें तुझे झुलसाती रहेंगी। कोमल दुग्ध धवल शैया पर बैठे बैठे ही फिर दिनकर सारी रात काट देता था। नहीं नहीं, मैंने ये सब करने को दीक्षित से नहीं कहा था। मैं निर्दोष हूँ गालदेव, मैं निर्दोष हूँ, कहता वो कभी उत्तेजित हो कमरे में अकेले ही खड़ा खड़ा ऐसे बड़बड़ाने लगता जैसे वो चिते के ग्वालदेव की मूर्ति के समक्ष खड़ा हो। आज उन्हीं दुस्वप्नों की दहन उसे दुस्साहसी बना एक बार विषय ग्राम की परिधि में खींच लाई थी। अपने निर्दोष होने की अदृश्य अर्जी वो चिते मंदिर की फड़फड़ाती अर्जियों के बीच टांग आया था। हस्ताक्षर किए थे उसके शुद्ध अंतःकरण ने। सचमुच ही उसने परू की मृत्यु कामना नहीं की थी। उस न्यायप्रिय देवता की अदालत से लौटने पर उसका चित्त फूल सा हल्का हो गया था। चलिए डैडी, आपने कहा था ना हमें बुरुंश फूलों का लाल वन दिखाने ले चलेंगे। मिनी ने गहरे सोच में डूबे पिता का कुर्ता खींचा। अच्छा अच्छा चल, पर कैसे काले बादल घिराएं, कहीं भीग गए तब? लाल वन सचमुच ही लाल वन था। उत्तुंग उद्धत शाखाओं पर लटके इन लाल बुरुंशों को देखकर शायद रविंद्रनाथ ने अपनी शेषेर कविता में लिखा था, मिस जोशी, उद्धत जत शाखार शिखरे रोडे ड्रोन ड्रोन गुच्छ। दिनकर ने हंसकर कहा, हाय कितने सुंदर फूल हैं डैडी, पर कितनी ऊंचाई पर हैं, तोड़ेंगे कैसे? तुम जैसी कोई जंगली लड़की ने तोड़कर लाल वन को नष्ट ना कर दे, इसी से तो भगवान ने इन्हें मनुष्य की पकड़ से बाहर इस ऊंचाई पर टांग दिया है। बिना ऊंचे पेड़ पर चढ़े बुरुंश का फूल तोड़ा नहीं जा सकता मिनी। इस लाल फूल को पाने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। दिनकर ने इतना कहकर फिर अपनी तीक्ष्ण अर्थपूर्ण दृष्टि सुरंगमा की सफ़ेद साड़ी के चौड़े लाल पाड़ पर गड़ा दी। तीखी चढ़ाई चढ़ने से हाफती सुरंगमा गुल बनफशे की अटी झाड़ियों को झुककर सूंघने लगी थी। मैं तो इन्हें तोड़ कर रहूँगी। मिनी बांझ के सूखे ठीठे बटोर निशाना साथ साथ कर फूलों पर मारने लगी, किंतु जब एक भी फूल नहीं गिरा तब वो हार कर उसी पेड़ के नीचे बैठ गई। अच्छा चल तुझे पहाड़ी नौला दिखा लाऊं। कितनी दूर है डैडी? अगर बहुत दूर है तो मैं नहीं जाऊंगी, इस चढ़ाई से मेरा दम फूल गया है। अरे यहीं पर है, चल तो सही, उस पानी से तुझे कोक का मज़ा आएगा। शायद प्रिय पेय की तुलना ही उसे लुभा गई, पर बार बार आग्रह करने पर भी सुरंगमा नहीं उठी। नहीं मिनी, तुम देखो, मैं यहीं बैठी रहूँगी।
दिनकर और मिनी के जाते ही वो दोनों पैर लंबे कर उसी बुरुंश के दैत्याकार तने का सिरहाना बना लेट गई। लाल फूलों के झुरमुट से झांकता नीला आकाश देखते ही देखते भीमाकार कृष्णवर्णी मेघों से घिर गया था। बीच बीच में विद्युत वहीन की झलक उसकी आंखें बंद कर देती। वर्षा की पहली बूंद उसकी छाती पर पड़ी, फिर कपोल पर, ललाट पर और फिर वेगवती वृष्टि सहस्र धाराओं में बरसती किसी दुस्साहसी अधीर प्रेम के उन्मत्त चुंबनों की सी बौछार से उसे विह्वल कर गई। वो घबरा कर इधर उधर कहीं सिर छिपाने के लिए किसी और सघन वृक्ष की छतरी ढूंढने लगी, किंतु वृष्टि का वेग इतना सशक्त था कि किसी भी वृक्ष की छतरी उसे नहीं बचा सकती थी। पतली बनारसी कॉटन की साड़ी और रूबिया का पारदर्शी ब्लाउज उसकी देह से चिपक उसे धरती में गाड़ कर रख गया था। हाय, इतनी पतली साड़ी पहन वो यहाँ मरने क्यों आ गई थी? साथ एक शॉल भी नहीं रख सकती थी। अभी मिनी और दिनकर आ जाएंगे, उनके सम्मुख वो हिंदी फिल्मों की अर्धनग्न नायिका बनी कैसी लगेगी? वर्षा रुकने का नाम ही नहीं ले रही थी। उधर बाप बेटी या तो उस अरण्य में भटक गए थे या किसी खो कंदरा में छिपे वर्षा के रुकने का इंतज़ार कर रहे थे। कहीं लौट कर नहीं आए तब? भांति भांति की व्यर्थ आशंकाएं उसे प्रेतात्माओं की भांति भयंकर मुंह बना बनाकर डराने लगीं। काले बादलों ने उस जंगल को अमावस के से अंधेरे से घेर लिया। वर्षा के साथ साथ अब तेज हवा चलने लगी थी। भीगी साड़ी को ढीली कर सुरंगमा ने आंचल को दोहरा कर चारों ओर तंबू सा तान लिया, किंतु फिर भी दोहरी भांज की भूमिका उसके वर्षा स्नात यौवन के उज्ज्वल रेखा जाल को ढांप नहीं पाई। वर्षा जैसे सांस लेने को पल भर रुकी। डूबते सूर्य की अरुणाभ छाया पत्तों के बीच से सरकती धरनी पर पसर गई। उड़ते पत्तों की मरमर ध्वनि के बीच झींगुर ध्वनि किसी कुशल सितार वादक के झाला सी झंकृत हो रही थी। निश्चय ही वो दोनों कहीं भटक गए थे, नहीं तो वर्षा तो अब लगभग थम चुकी थी। थोड़ी देर में अंधेरा और घना हो जाएगा और स्वयं ही उसकी भीगी देह की लज्जा को ढक लेगा। वो चिंतित होकर भीगे केश निचोड़ रही थी कि क्रमशः निकट आ रही पदध्वनि से चौंक कर इधर उधर देखने लगी। अरे, आप तो एकदम भीग गई हैं मिस जोशी। दिनकर की दृष्टि उस पर पड़ते ही उसने आंखें झुका ली। उसे लगा उस अद्भुत व्यक्तित्व संपन्न मंत्री की सौंदर्य लोलुप दृष्टि उसकी भीगी साड़ी के चीर को आंखों ही आंखों में खींचती चली जा रही है। जीप में डैडी की पंखी पड़ी है, रुकिए मैं भाग कर ले आऊँ। हम दोनों तो भीगे नहीं हैं, आप उसे ओढ़ लीजिए। इससे पहले कि सुरंगमा उसे रोकती, मिनी तेजी से भागती पल भर में उतार फांदती आंखों से ओझल हो गई। दिनकर को अपनी ओर क्रमशः निकट आते देख सुरंगमा घबरा कर पीछे हटी। सुरंगमा, पहली बार उसके मुंह से अपना नाम सुन उसने आंखें बंद कर लीं। उस मुग्ध दृष्टि में अब न भय था न संकोच। कुछ दिन पहले देश पत्रिका में प्रसिद्ध बंगाली चित्रकार के विषय में पढ़ा था कि उन्होंने अपनी सुंदर पत्नी को ही मॉडल बनाकर अपने उस अद्भुत अर्धनग्न नारी पात्रों की सृष्टि की थी। उनका एक चित्र मेरे पास भी है। मेरा प्रिय चित्र है वो। लग रहा है आज उसी की मॉडल मुझे अरण्य में मिल गई है। कभी तुमने भी उस चित्र को अवश्य देखा होगा। भारत में ऐसी लोकप्रियता शायद ही किसी चित्र को प्राप्त हुई होगी। उन दिनों बिरला ही भारत का कोई ऐसा समृद्ध गृह होगा जहाँ के दीवान खाने में ये चित्र न टंगा हो। पिटे सोने सा रंग, वैसी ही सुगठित देह और चेहरे की निखूत गढ़न। ठीक ऐसी लाल पाड़ की सफ़ेद भीगी साड़ी उसके चंपक अंगों पर चिपकी है। चेहरे पर ऐसी ही अनुपम क्रीड़ा का अंतराग फैला है सुरंगमा। दिनकर की तप्त श्वास अब उसके कपोल स्पर्श कर रही थी। बढ़कर उसने सुरंगमा का नुकीला चिबुक थाम लिया और भय से कंपित उसके अधर मधुर अर्ध विस्फुटित कली की बंद पंखुड़ियों से खुल गए। पुरुष का प्रथम स्पर्श उसकी चेतना हर गया था, फिर भी अवचेतन में अधजगे चित्त के कान सब कुछ सुन रहे थे। कांख में पीतल की कलशी लिए उस अद्भुत चित्र की जल स्नात सुंदरी पानी भर पोखर से लौट रही थी। एक पैर जल में डूबा है, दूसरा सीढ़ी पर। सोचता था ऐसा चित्र अब कोई क्यों नहीं बनाता। अब देख रहा हूँ विधाता ने उससे भी अधिक मोहक चित्र बनाकर धरती के सब चित्रकारों की तूलिका तोड़कर रख दी है। सुरंगमा की वर्षा स्नात देह को बाहों में भरकर वो उसे उन्मत्त अधैर्य से चूमने लगा। न जाने कब तक सुरंगमा उस मोह बंधन में पड़ी रही। फिर उसके सुप्त विवेक ने उसे सहसा थप्पड़ मारकर जगा दिया था। उस सशक्त बाहुबंधन से छिटक कर वो उसी उतार की ओर भागने लगी जहाँ से मिनी उतरी थी। उसके पीछे पीछे दिनकर भी उतार उतर रहा है, ये उसने मुड़कर भी नहीं देखा। भीगी पिरुल की सुनहली घास में फिसलती वो शायद भरभरा कर स्केट करती।
हाथ पैर ही तोड़ बैठती। उसके पीछे पीछे छाया की भांति निःशब्द आ रहे दिनकर ने ही उसे हंसकर संभाल लिया था। देख लिया ना सुरंगमा, भागने पर भी तुम अब नियति को नहीं छल सकती। जब जब ऐसे घबरा कर भागोगी, ठोकर खाकर गिरोगी। तुम्हारा ये सेवक, ये दासानुदास तब तब तुम्हें ऐसे ही संभाल लेगा। एक बार उसकी दुर्बल देह को कांपती लता सा तरंगित कर वो उसके कानों के पास अधर सटाकर कहने लगा, मन की पड़े, मन की पड़े सुरंगमा। अर्थात याद है तुम्हें, याद है सुरंगमा? दोनों जब एक साथ उतार उतर रहे थे तभी पंखी लेकर भागती मिनी आ गई। बड़ी मुश्किल से जीप मिली डैडी, ये जंगल है या भूल भुलैया? एक से पेड़ों के, एक से झुरमुट और एक सी पगडंडियाँ।
लीजिए मिस जोशी, आप इसे ओढ़ लीजिए, एकदम कंबल सी गर्मी मिलेगी इस पश्मीने में। पिछली बार भोट के व्यापारी मित्र ने मुझे भेंट दी थी। चतुर दिनकर ने गिरगिट का सा रंग बदल लिया था, फिर उसी ने उसे पश्मीना उड़ा दिया तो वो निर्वीर्य क्रोध से उबल उठी। एक रौबदार पत्नी का पति, प्रदेश का सम्मानित मंत्री, जब उस एकांत में उसकी विवशता का लाभ उठा वैसी मूर्खता कर गया था, तब वो चुप कैसे बैठी रह गई थी? खींच कर एक थप्पड़ नहीं मार सकती थी उसे? किंतु उसका दुर्बल चित्त क्या उसे ऐसा करने की स्वीकृति दे देता? जिन शब्दों को सुनकर उसके तन बदन में आग लगनी चाहिए थी, वही शब्द तो उसके कानों में अमृत वृष्टि कर गए थे। क्या तबीयत ठीक नहीं है मिस? निर्दोष मिनी ने उसके कमर में हाथ डालकर पूछा तो सुरंगमा की आंखें अकारण छलक उठी। है ना डैडी, देखिए कैसा सफ़ेद चेहरा लग रहा है मिस का। क्यों, क्या तबीयत ठीक नहीं है मिस जोशी? दिनकर के प्रश्न ने स्वयं ही दोनों की आंखें एक पल को चार कर दी और उन लाल डोरीदार प्रणयी आंखों का परिहास मिश्रित कौतुक सुरंगमा के चेहरे को कर्ण मूल तक रंग गया। नहीं ठीक है, कह वो सिर झुकाए चलती रही। एक बार फिर भट्ट जी की दुकान की गर्म चाय पीकर वे तीनों नैनीताल लौट आए थे। दूसरे दिन तड़के उन्हें लखनऊ लौट आना था। लखनऊ जाते ही वो फिर कहीं दूर की बदली के लिए अपना प्रार्थना पत्र दे देगी। अभी कुछ भी नहीं बिगड़ा था। अपने हृदय के उस घातक व्याधि को उसने समय पर ही पकड़ लिया था। मार्ग भर वो अस्वाभाविक रूप से गुमसुम रही थी। लखनऊ लौटने पर वो एक दो दिन ट्यूशन पर नहीं आई और जब गई तब दिनकर दिल्ली चला गया था। फिर सुदीर्घ अवधि के लिए वो स्वयं ही उससे कतराता रहा। कभी वो दौरे पर निकल जाता और कभी प्रदेश की जटिल समस्याएं उसे उलझा कर किसी बंद कमरे में अदृश्य कर देती। उस एक महीने की अवधि में सुरंगमा के अशांत चित्त की उद्विग्नता स्वयं ही शांत हो गई थी। मीरा की विवाह तिथि निकट आ गई थी। इसी से वो एक दिन जबरदस्ती सुरंगमा को अपना हाथ बटाने घर खींच ले गई थी। दिन भर सुरंगमा बैंक में रहती, संध्या को मिनी को पढ़ाकर खाली होती तो मीरा अपनी कार लेकर उसे लिवाने पहुंच जाती। फिर दोनों कभी किसी जौहरी के यहाँ सेट देखने चली जाती, कभी साड़ियों में फॉल लगवाने और कभी थक कर किसी सिनेमा हॉल में जाकर बैठ जाती। मीरा के दोनों भाइयों की भयप्रद जोड़ी बम्बई की किसी फिल्म कंपनी में जुड़वा भाइयों की भूमिका निभाने चली गई थी। मीरा के विवाह में भी हमारा आना नहीं हो पाएगा, उन्हीं दिनों हमारी शूटिंग है, उन्होंने पिता को लिख दिया था। इसी से अब सुरंगमा को अपनी सखी के गृह में किसी प्रकार का भय नहीं रह गया था। मीरा का गृह अतिथियों से भरने लगा तो सुरंगमा ने बहाना बनाकर खिसकने की चेष्टा भी की थी। उसका एक कारण ये भी था कि उसके गौर मामा और नानी के साथ उसके वही कार्तिक दा भी आ रहे थे जिनका रिश्ता उसने बड़ी बेरुखी से फेर दिया था। नहीं नहीं, तू अभी नहीं जाएगी, मैं तो विवाह मंडप में रहूँगी, तू यहाँ रहेगी तो कम से कम चीज़ों की देखभाल तो करेगी। इन हरामखोर नौकरों में एक मेरी आया को छोड़ कोई भी ऐसा नहीं है जिस पर विश्वास किया जाए। No, you can't go.
उपन्यास सुरंगमा की कहानी जारी रहेगी अगले भाग सात में।